कमलात के मंतरी कमलेश्वर पटेल ने एक सभा में ऐसा कुछ बोल दिया कि लोग सोचने पर मजबूर हो गए अपने भाशन में सरकार पर कर्ज और वादों की चर्चा करते हुए मंतरी पटेल ने कहा कि वचन जाए पर प्राण ना जाए और मंतरी के इस वचन जाए पर प्राण ना जाए पर लोगों ने तालिया भी बजाए जमीन पर भले ही जनता के काम ना हो रहे हो आम जनता से किसान तक में त्राही माम के हालात हो लेकर कमलनास सरकार के मंतरियों के भाशन से लगता है कि वे रामराज लेकर आए हैं देवसर में प्रदेश के पंचायत और ग्रामीड विकास मंतरी कमलेश्वर पतेल भी शानदार भाशन दे रहे थे खजाना खाली होने से प्रदेश के कर्ज और कॉंग्रेस के वादो तक कि उन्होंने चर्चाकर डाली अचानक भाशन में मंत्री कमलेश्वर पतेल ने कहा वचन जाए पर प्राण ना जाए कमलनाथ सरकार एक तरव जहां सत्ता बचाने की कोशिश में लगी हुई है तो वही कमलनाथ अपने मंत्रियों की फिसलती जुबान या ये कहे कि कुछ भी बग देने की यादत से परिशान है सभा को संबोधित करते हुए ग्रामीड और विकास मंत्री कमलेश्वर पतेल ने आतियूत सहा में आकर कहा कि कॉंग्रेस के नेताव ने चुनाव के समय वचन दिया था और कॉंग्रेस नेताव का कहना है कि वचन जाए पर प्राण ना जाए अब इसके माइने मंत्री ही बता सकते हैं या यूं कहें कि कमलनाथ सरकार जिस तरह के कारिक कर रही है उससे तो ऐसा लगता है जैसे कमलेश्वर पटेल की जुबान पे वही आया है जो उनके मन में है आप देख रहे हैं दखल्यूर